हेलो एवरीवन, चलिए बनाते हैं Sev Tamatar Ki Sabji. ये बहुत ही मज़े की बनती है। इसके लिए मैंने यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ टमाटर बारीक कट कर लिए हैं, ढाई सौ ग्राम ली है तीखी लहसुनी सेव, दो बड़े प्याज़ों को बारीक कट कर लिया है, धनिया पत्ता लिया है गार्निशिंग के लिए, आधी छोटी चम्मच लेंगे जीरा, आधी छोटी चम्मच लेंगे राई तड़के के लिए, और दो हरी मिर्चियों को मैंने बीच में से स्लिट कर लिया है। सूखे मसालों में एक बड़ा चम्मच तीखी लाल मिर्च ली है, छोटी चम्मच हल्दी ली है और एक बड़ा चम्मच मैंने लिया है धनिया पाउडर। करी पत्ताज लिए हैं, गरम मसाला, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हो तो इसे ऐड कीजिएगा, वरना स्किप कर दीजिएगा। एक बड़ा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट। चलिए हमारी Sev Tamatar Ki Sabji बनाना स्टार्ट करते हैं। पाँच चम्मच तेल में मैंने जीरा और राई को डाल दिया है। जब वो चटक जाए तब हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे। प्याज को गुलाबी होने तक अच्छे से पका लेंगे। प्याज के कलर पे आपकी gravy का कलर डिपेंड करेगा। आपको अगर लाल अच्छे कलर वाली gravy चाहिए होगी तो आपको पिंक ही प्याज कराने हैं। अगर आपको प्याज को ज़्यादा गोल्डन ब्राउन कर दोगे तो आपकी gravy काली दिखेगी। एक चम्मच मैंने जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल दिया है। ये फ्रेशली कुटा हुआ जिंजर गार्लिक का पेस्ट है। आप जब भी कोई सब्ज़ी बनाओ, अगर पॉसिबल हो तो फ्रेशली कुटा हुआ जिंजर गार्लिक पेस्ट डालिएगा, उससे स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। करी पत्तास डाल देंगे, सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। जब हमारे करी पत्ता थोड़े से अच्छे से पक जाए तब हम इसमें अपनी ग्रीन चिलीज़ डाल देंगे, सूखे मसाले ऐड कर देंगे। यहाँ पे अगर आप फीकी सेव यूज़ करोगे तो आप रेड चिली का पाउडर दो चम्मच यूज़ कीजिएगा। मैंने तीखी लहसुनी सेव ली है, उसमें ऑलरेडी मिर्च होती है, इसीलिए मैंने एक ही चम्मच लाल मिर्च का पाउडर यूज़ किया है। ये बात ज़रूर याद रखिएगा। टमाटर डाल देंगे, सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे और नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद नमक को अच्छे से मिला देंगे और ढक्कन लगा के टमाटर प्याज गलने तक हम इस gravy को पका लेंगे। दो मिनट के बाद हमारे टमाटर प्याज सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसे मैं फिर एक मिनट तक अच्छे से भून लूँगी। हमें चलाते रहना है और हम चम्मच से टमाटर और प्याज को स्मैश करते रहेंगे, जिससे कि हमारी एक थिक सी gravy बन जाए।
देखिए, हमारा gravy का बेस बिल्कुल रेडी है। अब मैं इसमें वाटर ऐड कर दूँगी। यहाँ पे मैंने दो ग्लास पानी डाला है। यहाँ पे मैंने एक गिलास पानी डाला था, सारी चीज़ों को अच्छे से मिला दिया और फिर मैंने एक गिलास और पानी ऐड कर दिया है। अब sevtamatarkisabji ना ज़्यादा पतली अच्छी नहीं लगती, गाढ़ी गाढ़ी ही अच्छी लगती है। तो हम क्या करेंगे, दो ग्लास पानी डाल के ढक्कन लगा के इस पानी को एक से डेढ़ ग्लास करने तक रिड्यूस कर लेंगे। देखिए हमारी gravy थोड़ी थिक हो चुकी है और जब हम सेव डालेंगे तब ये और थिक होगी। तो यहाँ पे ना आपके पास दो ऑप्शंस होते हैं। अभी मैं खौलते हुए gravy में ही सेव डालूँगी, जिससे कि सेव नरम भी हो जाएगी और सारा जो हमारा gravy का वाटर है उसे एब्जॉर्ब कर लेगी। बट अगर आप चाहते हो कि आपकी gravy ज़्यादा थिक ना हो और आपकी सेव गली गली ना लगे तो आप क्या कर सकते हो, गैस की फ्लेम को ऑफ कर दीजिएगा और जब gravy थोड़ी ठंडी हो जाए तब इसमें सेव ऐड कीजिएगा। और सेव ऐड करने के बाद इसे डायरेक्टली हमें सर्व करना है, वरना वो सारा जो पानी होगा gravy का वो सेव ऑब्जर्व कर लेगी और फिर आपकी gravy में कुछ बचेगा नहीं। इसलिए जब आप ऐसे परोसने वाले हो तभी सेव ऐड कीजिएगा। धनिए पत्ते से गार्निशिंग कर देंगे। यहाँ पे मैंने गरम मसाला नहीं ऐड किया था because मैंने gravy चख के देखी थी तो वो काफ़ी स्पाइसी थी। अगर मैं गरम मसाला ऐड करती तो और ज़्यादा स्पाइसी हो जाती। मेरे घर में फीका खाना खाते हैं, अगर आपको तीखा खाना पसंद है तो आप ज़रूर शौक से गरम मसाला डालिएगा, उससे एक अच्छा सा किक वाला फ्लेवर आएगा। ये हमारी sevtamatarkisabji बनके बिल्कुल रेडी है। Try this recipe and subscribe to my channel. Bye.